नमस्कार, देश टीवी के खास कार्यक्रम खास बात में आपका स्वागत है। जैसे कि आप जानते हैं, इस कार्यक्रम के माध्यम से सामाजिक, राजनीतिक और कला के क्षेत्र से जुड़े शख्सियत को आपके सामने लाते हैं। आज इसी कड़ी में हम आज छत्तीसगढ़ी फिल्म के प्रोड्यूसर, भोजपुरी फिल्म के प्रोड्यूसर Alakh ray जी से आपका हम परिचय करवा रहे हैं। Alakh ray जी को सभी जानते हैं, ऐसा कोई नहीं है जो नहीं जानता हो। तो Alakh ray जी, सबसे पहले देश टीवी की परिवार की ओर से आपको नमस्कार।
Thank you दादा।
अब हम शुरुआत करते हैं आपके सफ़र के लिए। सबसे पहले हम जानना चाहेंगे कि आपका जो सफ़र है किस तरह से शुरुआत हुई, और क्योंकि सब कोई रहता है छात्र जीवन से एक अलग एक मुकाम हासिल करने की कोशिश होती है, तो क्या रहा आपका छात्र जीवन से हम शुरुआत करते हैं।
ऐसा है दादा, जब छत्तीसगढ़ी फिल्मों की शुरुआत हुई 2001 में, 2000 में जब प्रांत बना, उस समय मोर छैया भुइयाँ फिल्म आई, बहुत बड़ी हिट हुई। तो उस समय एक ऐसा दौर था छत्तीसगढ़ी फिल्मों का कि हर लोगों का रुझान छत्तीसगढ़ी फिल्मों की तरफ था। उसके बाद एक मयारू भौजी फिल्म आई जिसने बड़ा इतिहास रचा। तो उस दौर में मैं एग्जीबिटर लाइन से जुड़ा था, सिनेमा लाइन से जुड़ा था। तो उस दौर में मुझे भी लगा कि मैं क्यों ना एक छत्तीसगढ़ी फिल्म प्रोड्यूस करूं। तो मैंने सर्वप्रथम एक कॉमेडी फिल्म छत्तीसगढ़ी कंगला होगिस माला माल के निर्माण में अपनी रुचि दिखाई और पहली उस फिल्म को प्रोड्यूस किया मैंने, और जनता का बड़ा स्नेह मिला यहाँ और फिल्म अच्छी सफल रही। इस तरह से मेरी छत्तीसगढ़ी फिल्मों में मेरी शुरुआत रही और मेरा शुरू से सिनेमा लाइन में रुचि रही और मैं यूपी में सिनेमा मालिक रहा हूँ, तो इसलिए मेरा सिनेमा लाइन से बड़ा जुड़ाव रहा।
तो जब आपकी जो शुरुआत जब सिनेमा से ही शुरुआत हुई है, तो उस समय कई बार क्या होता है, जब कॉलेज से हम निकलते हैं तो उसके बाद माता पिता चाहते हैं कि कोई अच्छा नौकरी करे या किस, तो आपका कुछ एम रहा है उस समय?
दादा, शुरू से ही मेरा ऐसा रुझान रहा है कि मैं पढ़ाई के बाद, मैंने सागर यूनिवर्सिटी डॉक्टर हरि सिंह गौर विद्यालय से ग्रेजुएशन किया हूँ। तो मेरा शुरू से अपना एक ऐसा रुझान रहा है कि मैं जो भी करूँ बिजनेस के ओर मेरा रुझान रहा है। सिनेमा लाइन में बचपन से मेरी बड़ी रुचि रही है क्योंकि मैं बहुत फिल्में देखा करता था। स्कूल पीरियड में अपना गैप मार मार के भी मैं फिल्म देखने जाया करता था। तो जब से मेरा बड़ा रुझान रहा है। सर्विस में कभी मेरी रुचि नहीं रही कि मैं कोई अधिकारी बनूं या कोई बड़ी पोस्ट की मेरी लालसा रही हो। मेरा शुरू से रुझान बिजनेस में रहा है। और जैसे ही मैंने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया तो उसके बाद तुरंत बाद मैंने सिनेमा लाइन में, एग्जीबिशन लाइन में गया और मैंने सिनेमा हॉल लिया और मैं यूपी से फिल्में लाता था और अपने सिनेमा में चलाता था, तो वो रुचि थी मेरी। और मैं 95 में यहाँ छत्तीसगढ़ में आ गया और तब से छत्तीसगढ़ में ही मैं रह रहा हूँ और मेरी रुचि शुरू से ही सिनेमा लाइन में रही।
तो अब आगे का जो सफ़र है, आप 2001 से जब आपने कॉमेडी फिल्म चालू की है तो उसका जब रुझान आपको लगा कि बहुत अच्छा रहा, तो आगे फिर और पिक्चरें भी आपने निर्माण किया होगा।
जी। उसके बाद मैंने एक छत्तीसगढ़ी फिल्म मोरसैया, जिसको मैंने पहली बार भोजपुरी के सुपरस्टार रवि किशन को उस फिल्म में मैंने लिया और उस फिल्म का मैंने निर्माण किया। 2003 में मैंने वो फिल्म को रिलीज़ किया। फिल्म का कुछ ज़्यादा खास रिस्पॉन्स नहीं मिला, लेकिन दर्शकों ने उस फिल्म को बड़ा सराहा। फिल्म में लोगों की बड़ी रुचि थी छत्तीसगढ़ी फिल्मों में देखने के लिए। उस समय क्या है, फिल्म प्रिंट पे रिलीज़ होती थी, तो हमने 4 प्रिंट पे उस फिल्म को रिलीज़ किया था। रक्षाबंधन का समय था, पब्लिक का बहुत स्नेह और अपार समर्थन मिला, तो उससे मेरा रुझान बढ़ता चला गया और मैंने छत्तीसगढ़ी फिल्मों में अपनी रुचि निरंतर बनाए रखी।
निर्माता Alakh ray और निर्देशक प्रेम चंद्राकर एक बार फिर दे रहे हैं छत्तीसगढ़ी सिने प्रेमियों को भरपूर मनोरंजन का महकता हुआ गुलदस्ता बैरी के मया।
मोरे बर तै तोर बर मैं, मोरे बर तै तोर बर मैं, संग झन छूट हमर कभू, संग झन छूट हमर कभू।
बैरी के मया।
लगभग अब तक कितनी फिल्म जो आपने निर्माण कर चुके हैं उसमें?
अभी तक छत्तीसगढ़ी फिल्म, इसके बाद मैंने मया में फूल मया में कांटा का निर्माण किया। उसके बाद 2008 में मैंने रघुवीर फिल्म प्रेम चंद्राकर जी के साथ निर्माण किया, रघुवीर फिल्म। और उसके बाद मैंने 2010 में मया दे दे मयारू, यहाँ की मल्टी स्टारर फिल्म मैंने बनाई, जो बहुत ज़्यादा लोगों को पसंद आई और बहुत ज़्यादा चली। उसका प्रमोशन इतना अच्छा था, जो लोगों में एक जागरूकता थी कि ये फिल्म कब आए और कब मैं इसको देखूं। प्रेम चंद्राकर जी के निर्देशन में फिल्म बनी थी, ममता चंद्राकर जी ने उसमें गाने गाए थे, उनकी म्यूज़िक में बड़ी पॉपुलैरिटी है, आज वो पद्मश्री हैं। लेकिन जो उत्साह लोगों में था मया दे दे मयारू को देखने के लिए, उससे मेरी रुचि निरंतर बढ़ती गई। इसके बाद मैंने बैरी के मया का निर्माण किया 2013 में, और अभी मेरी भोजपुरी फिल्म हमरे नावे जिला हिलेला रिलीज़ पे है और वो जल्द अभी इसी साल रिलीज करूँगा।
आपका जो सफ़र दिख रहा है उसमें सबसे ज़्यादा मया नाम से ही आप बहुत ज़्यादा प्रभावित हैं, ऐसा कुछ?
क्या है, प्रेम चंद्राकर जी के निर्देशन में मैंने बहुत फिल्मों का निर्माण किया है, तो वो डायरेक्टर की लिबर्टी रहती है कि मया लूँ या ना लूँ, तो डायरेक्टर जो हमारे प्रेम चंद्राकर जी हैं उनका मया से बड़ा रुझान रहा है, तो उन्हीं के उसमें हम चलते गए कि जो उन्होंने स्टोरी लिखी उसी को हमने आगे बढ़ाया।
तो लोगों का मया भी आपको मिलता रहा?
जनता का मया, यहाँ की मीडिया का मया, यहाँ के लोगों की मया, यहाँ पर जहाँ जहाँ भी हमने शूटिंग की है वहाँ सब लोगों की बड़ी सहयोग मिला है और उसी के कारण मैं निरंतर प्रयास करता रहता हूँ। अभी मया दे दे मयारू पार्ट 2 का निर्माण मैं बहुत जल्दी अगले साल करूँगा।
तो ये भोजपुरी फिल्म जो आपकी पूरी बन चुकी है, अब पोस्ट प्रोडक्शन में वो चल रही है, वो कब तक लोगों को देखने मिल जाएगा? किस
ये 2018 लगभग जून या जुलाई में फिल्म रिलीज़ होगी और बिहार, मुंबई, दिल्ली, यूपी सभी जगह ये फिल्म रिलीज़ होगी और संभावना है कि चलेगी भी।
उसको क्या छत्तीसगढ़ी में भी कभी डब?
नहीं नहीं नहीं, छत्तीसगढ़ी में क्या है, डबिंग का स्कोप है नहीं दादा। कोई भी डबिंग फिल्म छत्तीसगढ़ में अभी तक सक्सेस नहीं हुई है। छत्तीसगढ़ की अपनी संस्कृति, अपनी एक धरोहर है जो यहाँ के लोग बहुत अच्छे से समझते हैं। कोई भी फिल्म अगर यहाँ डबिंग लाएगा तो मुझे ऐसा नहीं लगता कि वो फिल्म चलेगी।
कारण क्या दिखता है उसमें, क्यों नहीं हो पाता है ये?
क्या है, जैसे भोजपुरी फिल्म बनती है, भोजपुरी फिल्म का कल्चर, म्यूज़िक, वहाँ की संस्कृति डिफरेंट है। हमारे छत्तीसगढ़ की संस्कृति और भोजपुर की संस्कृति में फ़र्क है। यहाँ पर जो म्यूज़िक है वो फोक म्यूज़िक चलता है, यहाँ की संस्कृति चलती है, यहाँ की लोगों को वो भाषा से लोगों को लगाव है और वो चीज़ जो यहाँ की लैंग्वेज में बनती है ना, तो जनता उसको हाथों हाथ देखती है।
तो लोगों का ये भी विचार रहता है कि भोजपुरी लगभग थोड़ी सी फुहड़ता की ओर भी जाता है, क्योंकि वहाँ की संस्कृति में भी थोड़ा कुछ उससे मिलता जुलता है।
भोजपुरी फिल्मों में और छत्तीसगढ़ी फिल्मों में बेसिकली ये डिफरेंस है कि यहाँ की जो फिल्में हैं वो पारिवारिक बनती हैं, वही सक्सेस होती हैं। यहाँ की कल्चर जो है वो पारिवारिक की ओर ज़्यादा रुझान है और फुहड़ता यहाँ नाम मात्र भी दर्शक पसंद नहीं करते। तो यहाँ पर हम लोगों का हमेशा से ये रहा है कि कहीं हम लोग फुहड़ता से दूर रहें और सामाजिक, पारिवारिक, साफ़ सुथरी फिल्म का निर्माण करें, जिससे जनता की जागरूकता बनी रहती है।
कॉमेडी फिल्म में जैसे आपने शुरुआत किया था, तो कभी और सोच रहे हैं कि एक आध कॉमेडी और आ जाए, क्योंकि अब दौर भी बदल गया है, कई डेढ़ दशक पार हो चुका है।
कॉमेडी फिल्म का एक अपना अलग महत्व होता है। कॉमेडी फिल्म जैसे हमारे पास किसी डायरेक्टर की अच्छी स्टोरी रहे, किसी से मिलके हम अगर काम करें तो कॉमेडी फिल्म बनती है। हमारे निर्देशक प्रेम चंद्राकर जी हैं या सतीश जैन जी के साथ अपन आगे प्लानिंग है अपनी, काम करें तो हम लोगों का क्या है, सतीश जैन जी कॉमेडी फिल्म में डालते हैं, बशर्ते पूरी फिल्म कॉमेडी नहीं बनाते हैं। तो रीजनल का जो कंटेंट है वो हम लोगों की पूरा प्रयास रहता है कि फिल्म पारिवारिक हो, कॉमेडी हो और अच्छा म्यूज़िक हो फिल्म में, और इस यहाँ की संस्कृति को आगे बढ़ाते हुए फिल्म का निर्माण करें तो चलने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं।
आजकल जो देखा जा रहा है छत्तीसगढ़ी फिल्म में भी बहुत सारे पहले की अपेक्षा उसमें महत्वाकांक्षाएं भी बढ़ गई हैं और दूसरा उसकी जो शूटिंग है वो बाहर भी होती है, तो आप भी एज ए निर्माता क्या बाहर भी शूटिंग के लिए अपनी टीम को पूरा भेजते हैं?
दादा, मेरा ऐसा मानना है कि छत्तीसगढ़ में लोकेशन की कहीं से कोई कमी नहीं है। मतलब यहाँ हम लोगों को कभी ये महसूस नहीं हुआ, जैसे मुंबई में फिल्म सिटी है तो यहाँ कहीं ऐसा महसूस नहीं हुआ कि फिल्म सिटी होना चाहिए। मतलब पूरा छत्तीसगढ़ लोकेशन इतनी शानदार और ब्यूटीफुल है कि कभी हम लोगों ने महसूस ही नहीं किया कि यहाँ लोकेशन की कोई कमी है। और मुझे ऐसा नहीं लगता कि बाहर की लोकेशन पे फिल्म शूट करके दर्शकों का यहाँ रुझान बढ़ेगा। यहाँ का जो दर्शक है वो ये चाहता है कि हमें हमारी लोकेशन, हमारा रहन सहन, हमारा पहनावा, हमसे इन कनेक्ट होकर जो फिल्म का निर्माण होता है, जनता उसको बहुत पसंद करती है। और बाहर का ऐसा मेरा कोई इरादा नहीं है कि मैं अपनी फिल्म को कहीं बाहर शूट करूँ, छत्तीसगढ़ की हसीन वादियों में ही शूट करूँगा।
दूसरा ये था कि जैसे पहनावा में जो देखा जाता है, हीरो हीरोइन का जो पहनावा है पहले एक पूरी ट्रेडिशनल हुआ करता था, अब थोड़ा सा परिवर्तन भी आया है, तो ये क्या परिवर्तन की मांग है या किस तरह से आप उसको लेते हैं?
क्या है दादा, पहले की टेक्निक में और आज की में बहुत फ़र्क है। पहले लोग की सोच और आज की में बहुत फ़र्क है। पहले लोगों का ट्यूबलाइट का ज़माना था, अब LED का ज़माना है। लोगों की निरंतर सोच बदलती रहती है और सोच के साथ अगर अपनी सोच में भी हम बदलाव लाएंगे तो मुझे लगता है कि जनता उससे कनेक्ट होगी। पहले गांव का कल्चर था, वो आज भी हम लोग फिल्म में दिखाते हैं और म्यूज़िक में दिखाते हैं, गाने शूट करते हैं, सब ट्रेडिशनल रखते हैं और जो भी रहन सहन है उसको आगे ले जाते हैं।
आप जैसे निर्माण तो लगातार आप 2001 से करते आ रहे हैं, अब उसमें बहुत सारी जो परिवर्तन आ गई है, पहले सेलुलाइट का था, अब धीरे धीरे डिजिटल तक आ गए हैं, क्या लगता है इसको कहाँ तक ये पहुँच हो रही है?
जी दादा, मेरा ऐसा मानना है कि डिजिटल सिनेमा आने से प्रोड्यूसर के लिए बहुत अच्छी राहत हो गई। प्रोड्यूसर पहले जब स्टॉक लगता था, सेलोलाइट में फिल्म बनती थी तो बड़ा तकलीफ़ होता था प्रोड्यूसर को, क्योंकि जब भी हम कलाकारों को लेते थे, किसी नए कलाकार को मौका देते थे तो रिटेक होते थे बार बार। तो हम लोगों को ऐसा लगता था कि फिल्म में हम लोगों को कंप्रोमाइज़ करना पड़ जाता था, कि लिबर्टी नहीं मिलती थी। आज डिजिटल का ज़माना आने से एक निर्माता, एक डायरेक्टर को बड़ी लिबर्टी मिल गई है, प्रोड्यूसर का खर्चा बचा और टेक्निक बहुत हाई हो गई है। आज की टेक्निक में सिनेमा बनाना पहले की अपेक्षा बहुत आसान हो गया है। पहले जो खर्चे होते थे वो आज के खर्चे में बहुत फ़र्क है। और मेरा अपना खुद ऐसा मानना है कि डिजिटल से आने से लोगों में नई टेक्निक से जो जागरूकता आई है उससे निर्माताओं का बड़ा रुझान हो गया सिनेमा बनाने के लिए और काफ़ी नए निर्माता भी इस लाइन में अपना किस्मत आजमा रहे हैं और छत्तीसगढ़ में बहुत फिल्मों का निर्माण हो रहा है और आप देख ही रहे हैं कि निरंतर फिल्में बन रही हैं और लोग बना रहे हैं।
एक दौर था जो छत्तीसगढ़ी एल्बम का एक दौर था, जो आज लगभग वो नदारद होता दिख रहा है।
छत्तीसगढ़ी एल्बम उस समय बनते थे जब म्यूज़िक का बड़ा जोर था, लोग म्यूज़िक को कैसेट में सुनते थे, टेलीविज़न में देखते थे, जब मोबाइल उतना लोगों के पास हुआ नहीं करता था। आज यूट्यूब में सारी चीज़ें डाउनलोड मिलती हैं, तो आदमियों को जाने कहाँ कहाँ से लोगों को वो चीज़ मिल जाती है यूट्यूब के माध्यम से। इसलिए ये जो एल्बम का दौर है ना, धीरे धीरे कम होता जा रहा है। म्यूज़िक कंपनी आज देख रहे होगे आप कि कोई म्यूज़िक की कैसेट नहीं सुनता, कोई सुनता नहीं है। जिसको भी म्यूज़िक सुनना है वो सब अपने मोबाइल के माध्यम से सुनता है, इसलिए ये दौर कम हो गया।
तो क्या खर्च भी बहुत बड़ा कारण भी है इसमें, खर्च का? और
खर्च का इसमें कोई ऐसा कारण नहीं है। कारण ये है कि रिकवरी नहीं होगी प्रोड्यूसर की, तो आप प्रोड्यूसर बनाएगा क्यों? क्योंकि आज एल्बम बनाना मतलब फ्री में रिलीज़ करना है, तो जब कोई कंपनी उसको खरीदेगी नहीं तो प्रोड्यूसर क्यों बनाएगा? इसी के कारण एल्बम का ज़माना एकदम ख़त्म हो गया। और आज अगर किसी को खुद अपना प्रमोट होना है, एल्बम बनाना है, तो वो सिर्फ अपने लिए बनाए, मार्केट के लिए एल्बम में कोई रिकवरी मुझे ऐसा नहीं लगता कि कहीं से होगी।
एक कलाकार की जब बात की जो लगभग देखा जाता है, जैसे विदेश से जो पाकिस्तान यदि हम मानते हैं, पाकिस्तान के जो कलाकार हैं, गायक हो या हीरो हीरोइन जो आते हैं, उसका विरोध किया जाता है, तो कहाँ तक लगता है कि यह उचित है? आप उसी क्षेत्र से जुड़े हैं।
मेरे अपनी समझ से जैसे पाकिस्तान के कलाकार हैं, आज आप और हम हमेशा ये देख रहे हैं, आए दिन हमारा सीमा पर उनसे विवाद होता रहता है। तो जब हमारे यहाँ कलाकारों की कोई कमी है क्या हिंदुस्तान में, जो हम कहीं बाहर के कलाकारों को ज़बरदस्ती बुलाएं और अपने यहाँ से उनको काम दें और अपने यहाँ के कलाकारों पर ध्यान ना दें? तो मुझे ऐसा नहीं लगता कि बाहर के कलाकारों को यहाँ अभी जो माहौल है हमारे, उसके चलते उनको मौका मिलना चाहिए।
अब जाते जाते एक बार आप जनता से क्या कहना चाहेंगे, आप प्रदेश की जनता से?
छत्तीसगढ़ी फिल्म बहुत साफ़ सुथरी और बहुत अच्छी बनती है दादा। छत्तीसगढ़ी फिल्म यहाँ की पब्लिक बहुत पसंद करती है और बढ़ चढ़ के फिल्म देखती है। आपने हमेशा देखा होगा कि जब कोई हिंदी फिल्म भी लगती है ना, तो छत्तीसगढ़ी फिल्म अगर अच्छी बनती है तो उसके सामने वो हिंदी फिल्म भी पानी नहीं मांगती है। तो जनता हमेशा छत्तीसगढ़ी फिल्म को देखती है और पसंद करती है। हम निर्माताओं का यही काम है कि एक अच्छी फिल्म बनाएं और जनता तक दें, तो जनता ज़रूर उसको हाथों हाथ लेगी, सर माथे लेगी।
तो थे हमारे साथ आज Alakh ray जी। बहुत इतनी देर तक हमने उनसे बहुत सी चर्चाएं की, निर्माण के क्षेत्र में बहुत सी जानकारियां भी ली और आप तक भी पहुंचाया। अगली कड़ी में फिर एक शख्सियत के साथ फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए दे इजाज़त, नमस्कार।
धन्यवाद।
ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को subscribe करें, लाइक करें और शेयर करें। न्यूली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। Desh TV, we report, you decide.